पहली चीज है computer और दूसरा चीज है laser printer laser printer कोई भी हो सकता है किसी भी company का हो सकता है और इस business को सुरू करने के लिए थोड़ा सा basic knowledge आपको computer का होना चाहिए computer में एक software आता है जिसका नाम है Corel Draw आप उसे download कर लें उस software को यहाँ पर editing काफी आसान हो जाता है so हम यहाँ पर smart ideas का एक seal बना रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं जिस प्रकार का requirement हो आप उस प्रकार का यहाँ पर content डाल सकते हैं Hindi English हर तरह का इसमें आपको सुविधा मिल जाता है और आपको कुछ इस तरह से आप print out निकाल लेना है जैसे normally हम लोग print out निकालता है same वही कहानी है इसमें इसमें कोई rocket science नहीं है print out जो निकालना है उस paper का नाम है butter paper इसके उपर आपको print out निकालना है और इसका दूसरा नाम क्या है इस paper का pressing paper यह paper भी आपको kit के साथ मिल जाता है यह pre-ing stamp बनाने के लिए एक तो first एक mount लगता है यह है mount है इसको mount का हला बोलते है यह foam slap रता है यह Dura company का रता है foam slap उसके बाद यह OHP sheet रती है इसको OHP sheet बोल देते है transparent sheet भी बोलते है उनको यह sheet यह आवशकता है यह 3 चीज आपको stamp expose करने के लिए आवशकता है यह machine के उपर का धकन आपनको निकलना पड़ेगा क्योंकि इसके बीच में stamp बनाना है इसे बीच में expose करना है flashing के लिए इधर रखना पड़ता है तो यह flashing exposing area बोलते है उसको इसमें लगबग आप postcard size stamp बना सकते हैं ज़्यादा ज़्यादा simple छोटा भी बना सकते हैं एक इंच का या ज़्यादा ज़्यादा सबसे बड़ा postcard size बना सकते हैं यह tracing paper है butter paper अपने print out निकला है printer से laser printer से print out निकला है वो आपनको वो size का जैसा stamp बनाना है वो size का cutting करना है यह tracing paper है वो आपनको चाहिए stamp बनाते हो जितना stamp का matter है उतने size का आपको cut to cut करके cut करके लेना पड़ेगा तो यह आपन cut करके ले रहे है वो size का अब अब अभी second tracing होने के बाद वो ही size का अपनको OHP sheet cut करके लेना है उसको tracing OHP sheet means clear transparent sheet भी बोलते है यह transparent sheet है वो ही size का उससे बड़ा जैसी tracing paper है उससे 2 इंच बड़ा चाहिए 2 इंच या ज़्यादा ज़्यादा बड़ा हो गए तो चलेगा उसको अब यह अपने मशीन में expose करने जा रहे है तो first यह glass है glass के उपर एक acrylic sheet रहती है वो acrylic sheet उसके उपर रखना ज़रूरी है उसके बाद एक tracing paper है तो tracing paper एक आज के उपर acrylic sheet के उपर रखना है उसके बाद यह OHP sheet रखना है उसके बाद जो size का, उसका foam slab cutting किया हुआ है वो size का exit उसके उपर रखना है यह foam slab रख दिया, उसके उपर यह filler box है black color का, वो आपने को रखना पड़ेगा उसको pressure के लिए रखना है हो तो यह पूरा आपने को lock करना है pressure जितना pack हो सके, उतना pack करके pressure से pack करना है उसके बाद यह उपर का डखन रखना है वो डखन आपने को उपर का रखना आवशकता है क्योंकि उसमें flashing होता है तो उसके लिए flashing ने बहार नहीं आनी चाहिए इसके लिए वो डखन रखना है अभी यह machine है, machine left side में on off button दिया हुआ है वो on करना पड़ेगा on करने के बाद एशन सिमंदर डिस्पले के उपर आएगा एशन सिमंदर आने के बाद आपनको number of flash select करना है इसमें आप 1 to 9 भी select कर सकते है तो आपन एक stamp के लिए approx 4 flashing लगता है तो 1, 2, 3, 4 तो 4 आने के बाद आपनको छोड़ देना है उसको तो automatic charge flash number of charge flash आएगा automatic charging पे जाएगा charging होने के बाद automatic of flashing लेगा तो flash fire firing flash ऐसा लिखर आएगा उसमें तो ऐसा number of आपनको 4 automatic flash होने वाले हैं तो अभी दो बचे है flash firing यह fire करता है हाँ flash फट जाता है अभी एक बचा हुआ है उदर सब लिखर आएगा number of flash कितना balance है और stamp होने के बाद stamp is ready आएगा उदर और बजर भी बजेगा तो आपनका stamp ready हो गया है तो आपनका डखन आपनको निकलना है वापिस ओपन करना है तो आप देख रहे हैं अपने रखाता पहले tracing paper OHP sheet वो धीरे से आप प्रॉपरली निकालिए आपका stamp ready हो गया है मतलब flashing properly clear हो गया है यह चारो साइड अपना expose properly होना जरूरी है तो आपनका flashing properly हो गया है तो आपका impression भी clear आएगा foam slab अपन के machine के flashing किया है तो flashing करने के बाद अपनको ink tray लेना पड़ेगा क्योंकि उसमें ink rifling करना पड़ता है ink absorb हो जाती है तो यह tray है यह tray है यह tray है यह tray है market से कहाँ पर मिल जाता है tray यह tray हम actually जब machine और material लेते हैं तो हम आप एवलवल कर देते हैं और यह plastic tray है उसके अंद एक cloth है तो ink absorb करने के लिए है यह ink आएँगी उसमें Dura company की ink है Dura ink उसके अंदर डालना है tray के अंदर इस tray में ink इसके फोम slab आदा डूबना चाहिए उतनी ink इसमें डालना पड़ेगा अपन को यह form slab वरिडिंग उपर होने चाहिए यह form slab अंदर आपन को रखना है ताकि वो form के अंदर ink चली जाएंगी उसमें जितना ज़्यादा कम से कम इसको 15 या 20 minutes आपन को रखना पड़ेगा और कम भी रख सकते आप 2 मिन भी रख सकते आपको urgent stamp देना है तो आप 1 मिन रखकर वापिस customer को तूरंद आप stamp दे सकते है पर जितना आदा गंटे या 20 मिन या आदा गंटा रखेंगे तो आपको उसका number of impression है उसका impression ज़्यादा आएगा number of impression 10,000 impression आजाएंगे यह tray के अंदर वो form रखा था वो आपन निकाल के mount को pest कर रहे है तो आप यह चिम्टा है चिम्टे से पूरा आप ink साप करके लेज़े ट्रे के अंदर पूरा साप कीजिए और आप रख सकते हैं इदर उसके बाद यह wording दिख रही है यह उल्टा करना है उल्टा करके आप impression ऐसे चेक करना है सही आ रहा है उसके उपर जो ink रती है तो ink आपने tissue paper पे absorb पूरा निकाल के लिजए ताकि उसके उपर आपन को चिपका ना है mount को चिपका ना है तो सही तरह से चिपका सके इसके लिए वो ink अपको पूरा tissue paper से निकालना है उपर की तो यह foam आपने tissue paper से उपर का इससा clean करके लिए उसके उपर के ink absorb निकाल के लिए आए तो यह mount रता है माउंड को अपन को चिपकाना है तो माउंड को चिपकाने के लिए फुवु bon । उसके उपर लगाना है फ्यू बॉन उसका जितना एरिया है उतना आप लगा दीजिये उसमें इसकी उपर भी थोड़ा लगाना है चारो साइट प्रॉपरली फ्यू बॉन लगाया तो प्रॉपरली चिपक जाता है आप देख रहे हैं स्टाम रिडियो हो गया आप देख रहे हैं फ्लैशिंग प्रॉपरली होने के वज़े से साइट से आपको का इंग नहीं दिख रही है क्योंकि जो फ्लैशिंग ये प्रॉपरली चारो साइट फ्लैशिंग क्लियर हो गया है इसके लिए आपका stamp की impression की quality भी clear आ रही है तो अभी आपने ये डूरा stamp बनाने का विदी देख लिए अभी अभी हम ये box वाले रते एक stamp पर sun stamp बोल देते हैं वो stamp बनाने का procedure हम आगे बता देते हैं आपने डूरा stamp बनाया था उस जैसे आपन sun stamp बनाने के लिए same tracing paper पर प्रिंट आउट लेना पड़ेगा तो tracing paper आपन जो size का है वो size का cut कर देते हैं same tracing paper cut करके लिजिए और जो size का है वही size का tracing paper cut करना पड़ेगा उसके बाद same OHP sheet transparent sheet बोलते हैं उसको clear sheet रहती है उससे 2 mm बड़ा चाहिए वो बड़ा sheet cut करके ले लिजिए उसके बाद जो stamp बनाना है box वाले उसको एक stamper बोल देते है sun stamp भी रता है plus stamper भी रता है same दिखने के लिए रता है brand अलग अलग है stamp का तो holder पहले ले लिजिए अपने OHP sheet cut करके लिए है ट्रेसिंग भी cut करके लिए फोम के holder ले फोल्ड के उपर OHP sheet रखना है और वही size का प्रॉपर यह वाला जो है यह डबा जो है ऐसे ही बना हुआ आता है इसमें कहां फिवी बॉण से कोई चिपकाने के आउशकता नहीं है तो यह फोम के उपर आप OHP sheet रखिए और वही size का properly cut करके रखिए इसमें ज्यादा बड़ा भी नहीं चाहिए जैसा फोम का area है उससे 2 mm ज्यादा बड़ा चाहिए उसके उपर जो tracing paper अपने print out निकाला है वो उसके उपर उल्टा रखना है और जो अपनको size का चाहिए वही size का अपनको लेना पड़ेगा उसके बाद वो properly center में रहना चाहिए इधर भी नहीं जाना चाहिए एक site में नहीं जाना है यह हिलना नहीं चाहिए तो अपनका seller tip रता है seller tip से आप दोनों साइट से आप चिपका दीजिए उसको अगरे बीचिपकाते समय उसको तेड़ा वगएरा चिपकाना नहीं चाहिए एकदाम state चिपकाना पड़ेगा यह चिपकाने के बाद पूरा holder दोनों साइट से रीडी हो जाएंगा वह holder पूरा यह machine के अंदर आपको रखना है machine के अंदर रखते समय प्रॉपरली सेंटर पे रख दीजिए उसको और आप वह उपर का डखकन आप पैक कर दीजिए पूरा tight करना है तो वापिस यह machine चालू है तो आप number of flash चार से लेट कर दीजिए अलड़ी यह एक बार से लेट किया चार तो यह वरी टाइम आपको बार बार आपको चार सेट करने के आवशक्ता नहीं पड़ेगी आप खली एक start का button दबाईए यह full automatic machine है तो start button दबाने के बाद automatic firing flash हो जाता है जितना भी बचे हुए flash सामने दिखता है आप कितना flashing रह गया है stamp होने के बाद आप stamp ready लिखर भी आता है और अपना बजर भी बचता है अब ही एक flash रह गया है stamp is ready और यह दो बार बजर बच जाएगा उसके बाद आपको बजर होने के बाद उपर का डखकन निकलना है डखकन निकलने बाद सेम आपको यह निकलना है उसका screw धीरे से निकलना है यह आप देख सकते है stamp ready हो गया है जैसा आपने लगाया था तो वही दीरे दीरे आप चेक कर सकते हैं निकल सकते हैं और देखे हैं एक flash हो गया है यह clarity देखे हैं यह clarity यह अपन के उडान machine में आ जाती है क्योंकि विकाज उसमें logic controller लगा हुआ है logic controller क्या करता है जितना flashing चाहिए उतना ही flashing होता है और flashing नहीं होता है और कम भी flashing नहीं हो रहा है उसमें आप देख रहे हैं अपने machine के अंदर यह flashing किया हुआ है stamp flashing होने के बाद इसमें आपन को ink डालना पड़ेगा तो ink डालने की मैं प्रोसेजर बता रहा हूँ इसके उपर एक डखकन रहता है वो डखकन आपको निकालना है डखकन निकालने के बाद आपन यह वजं काटा है वजं काटा स्मॉल वजं काटा है वो on करना है वजं काटा इसके लिए देना है आपको एक्जेड इसमें इंग गई तो एक्सेस इंक नहीं होती है जादा इंक नहीं हो जाती है जितना इंक चाहिए उतना इंक वजं काटे के उपर रखना है उसके बाद वजं टेर जीरो करना है जीरो होने के बाद उसके उपर इंक डालना है तो इंग properly इसको 4 ग्राम इंग डालने पड़ती है तो आप उसमें 4.00 छोटा ओल्डर रगा है तो 2.5 लगता है तो actually इंग चार्ट रता है इंग चार्ट के हिसाब से आपको इंग डालना है इसमें पॉइंट दस भी सिधर हो गया है तो कोई इशू नहीं आता है तो आपका इंग इसमें उसके अंदर डाल गया है होने के बाद आपका ढकन वापिस इसकी उपर क्या प्रता है क्या प्लगाना है और वापिस रखना है विदिन 20 मिनिट्स में आपका अटोमेटिक इंक अबज़र इसमें अंदर बाहर से निकलेगी जब भी इंप्रेशन लेंगे तो आपकी इंक आ जाएंगी तो आपको 10 या 20 मिन्ट आपको वेट करना है अब ये अपने इंक डाला था होल्डर के अंदर इंक डाला हुआ था तो अभी 20 मिनिट्स के बाद आपका इंप्रेशन रीडी हो गया है आप उसको देख सकते हैं आप देख सकते हैं इसके इंप्रेशन आपको सिंगल कलर मी बना सकते है या मल्टी कलर मी भी बना सकते है और आपको इसका जो प्रोड़क्शन कोस्ट उसका खर्चा आने वाला है खर्चा खाली केवल 50 रुपे कोस्ट आ जाता है एक स्टाइम के लिए और ये सेल होता है 400 रुपीज में छोटे गाओं में 300 में भी बिखता है और सीटी में 400 रुपे में बिखता है ये स्टाइम जुसरा है उसको डूरा प्लस स्टाइम है ये डूरा स्टाइम का खर्चा आता है केवल 70 रुपे ये भी सेम फोर 400 रुपे में सेल हो जाता है उसके बाद तिसरा स्टैम में यह pocket में भी आता है print stamp बलते हैं उसको कियवल आपको एक स्टैम के लिए 40 रुपे खरचाता है यह pocket में भी बनता है और box में ऐसा बन जाता है तिसरा स्टैम है sun stamper यह sun stamper इसका अंदर जो foam है जापनी से इसले उसका production cost उसका जादा है 100 रुपे एक stamp के लिए खरचा आता है regular stamp के लिए छोटा stamp रता है लोगों का उसको 60 रुपे भी खरचाएंगा पर अपना round stamp रता है address stamp उसको 100 रुपे खरचा आता है और सेम 400 से 4500 रुपे में यह सेल हो जाता है तिसरा stamp है crystal diamond करके नया market में आया हुआ है इसमें इसका look भी दिखने के लिए खुबसूरत है टेबल के उपर आप paper weight के जैसा भी रख सकते है stamp प्लस paper weight इसका खरचा आपको केवल 60 रुपे खरचा आता है सेम यह 300 रुपे से लेके 400 रुपे तक आपका यह सेल हो जाता है stamp है उसको एक stamper है एक stamper company अलग company है इसमें pocket भी है pocket में same pocket stamp जैसे यूज़ जोते है उसमें holder में चाहिए box में box में भी available है उसमें आप kitchen stamp भी है सेम आप single color आप single line का भी stamp बना सकते है mobile number है या खाली नाम है उसके लिए भी आप यूज़ कर सकते है kitchen stamp है दोनों प्रकार के stamp अपने यह उडाम fly stamp पर में बनाया जाता है यह डूरा stamp और यह box वाला stamp यह दोनों टाइप का stamp